इमया, बॉच्वाट पिरी में, इंडिया अजेरी aad पॉर। तो इंडिया लगबग इंग्लेंड जो है इस मुकाबले से बाहर हो जाएगी से फाइल की जो उसकी जगह है वो साहथ खत्म हो जाएगी तो यह आज के मैस के पर बात करेंगे में साथ मौजूद है आशीश तो आशीश सबसे पहला सवाल आप तो यह है कि अगर head to head देखे ज नहीं पड़ेगा तो इन्दिया के यह मुकाबला अबनी जगहा उसके बाद कि आपकी कर ले उसके बाद को थिंचिस तेम के उनको आजमाएं उनको खेल लाएं उनको भी खेल नहीं क्या करतें क्या क्या नहीं लेकिन में जैसे at28 आपने बताया है साथ मुकाबलेड़ी गह तो जो टाइ मुकाबला और जो आखरी मुकाबला में भारत और इंग्लेंड के भी चुगा था वो दोजा ग्यारा में बेंगलूरू के मैदान पे खेला गया था तेंदुलकर ने सेंच्री लगाई वारत ने तीन सो अर्थेस बनाए उदर से इंग्लेंड के मौजूदा समय क कप्तान थे एंड्रू श्टोर्स उनों ने डिल्सो रन के आसपास बनाया और तीन सो अर्थेस पर जागे मौलवाट टाई हो गया तो कहीं ना कहीं जैसे दो मैच शार के आ रहा है इंग्लेंड इस वेल्ड कब में तो उसकी जीत की लिए वो तूट गई है और भारत को जो सबस्क्राइब बल्लेबाजी अब भी टीम इंडिया के लिए सर्दद बनी हुई है तो आप कहरें के बाद रहे हैं तो यह सही बात है बिल्कुल जैसा मैंने आपको बताए कि शिखर नहीं है टीम में उसका असर मिल रहा है और वहीं सबसे बड़ी बास शिखर ओपन छोड़िये मद्दिकरम में आजाई है अगर कोली के रन नहीं आएंगे किसी दिन जल्दी जैसे कल का मैच आज का मैच जो इंग्लेंडर उसका भारत का अगर उसमें आउट हो गए कोली जल्दी तो फिर मद्दिकरम क्या करेगा दोनी के उपर जिम्मेदारी आती हाला कि दोनी थोड़ा स्लो खेलत तो अगर बात किया आज मैच को लेगा आपको क्या आज मुकाबला कौन से टीम जीतने के लिए प्रवल दावेदार है देखिए भारत मेरे इसाब से बिल्कुल भारत जीतना चाहिए इंदुस्तान ही हूँ तो आज हिंदुस्तान जीते और अपना सेमी फाइनल में जो अगर आपको अपडेट करते रहेंगे और वल्ड कप से जोड़ी जो भी खबर होंगी हम आपको देते रहेंगे फिलाल गहीं अगर आपको वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर सब्सक्राइब करें जरू करें इनकबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूए